आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए एपिसोड में। आइए आज हम सभी मसूर के दाल के फ़ायदों के बारे में जानते हैं। मसूर की दाल प्रकृति इसकी गर्म होती है, शुष्क, रक्त बढ़ाने वाली और रक्त को गाढ़ा करने वाली है मसूर की दाल। इसे पचने में अधिक समय लगता है, गरिष्ठ होती है ये। इसकी दाल खाने से दस्त, बहुमूत्र, प्रदर और कब्ज में लाभ होता है। इसकी दाल घी से छौंक लगाकर तल कर खाने से नेत्रों को शक्ति मिलती है। मसूर के आटे का चूरमा मलीदा बनाकर खाने से प्रदर हर प्रकार के रक्त स्राव में लाभदायक है। मसूर की दाल एवं मूंग की दाल के गुण समान होते हैं। मूंग के बदले मसूर का प्रयोग कर सकते हैं आप। इसमें प्रोटीन की मात्रा नित्य 50 ग्राम प्रोटीन लेना अच्छे स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। मसूर की दाल के एक कप में 18 ग्राम प्रोटीन मिलता है। पेट के रोग, पेट की पाचन क्रिया से संबंधित हर प्रकार के रोगों में मसूर की दाल खाना लाभदायक है। मसूर के आटे की पुलटिस लगाने से फोड़े शीघ्र फूटकर मवाद सूख जाता है, यानी कि घाव ठीक हो जाता है। मंजन, मसूर की राख मंजन में लाभदायक है। इस राख में अन्य चीज़ें उनके गुणों को देखते हुए आप मिला सकते हैं। कील मुहासे और धब्बों से अगर आप परेशान हैं तो मसूर की दाल इतने पानी में भिगोएं कि वह भींग कर उस पानी को सोख ले, फिर उसे पीसकर दूध में मिलाकर सुबह शाम दो बार चेहरे पर लगाएं, मलें। रात को सोते समय जायफल और काली मिर्च दोनों कच्चे दूध में पीसकर चेहरे पर लगाएं, आपको लाभ होगा, कील मुहासे गायब हो जाएंगे। चेहरे के दाग धब्बे, तरबूज के बीज की मिंगी पंसारी के यहाँ जो कि उपलब्ध होती है, आप ला सकते हैं उसके यहाँ से, और मसूर की दाल बराबर मात्रा में दूध डालकर पीस लीजिए और चेहरे पर रात को इसका लेप लगा लीजिए। चेचक हो, दाग हो, गहरे गड्ढे सब साफ हो जाएंगे। लंबे समय तक इसका प्रयोग करें, क्योंकि जितनी भी ayurvedic औषधियाँ होती हैं वो अपना पूर्णतः काम करने में या असर दिखाने में वक्त लेती हैं, लेकिन रोग को समूल रूप से नष्ट करती हैं, जड़ से समाप्त करती हैं। चार चम्मच मसूर की दाल दो घंटे भिगो लें और बरगद के पेड़ की कोमल नई नई चार पत्तियां दोनों को बारीक पीसकर चेहरे पर लेप करें। तीन घंटे बाद चेहरा धोएं, चेहरे के धब्बे झाइयाँ ठीक हो जाएंगे। इस प्रयोग को आपको दो सप्ताह तक लगातार करना है। मसूर की भींगी हुई दाल पर नींबू निचोड़कर पीसकर चेहरे पर लेप करने से चेहरे की झाइयाँ मिट जाती हैं और चेहरा खिला खिला दिखता है। खूनी बवासीर हो तो प्रातः के भोजन के समय मसूर की दाल खाने और एक गिलास खट्टी छाछ पीने से लाभ होता है। पैरों की जलन, मसूर की दाल का आटा पीसकर पानी में घोलकर उबाल लें, फिर ठंडा होने पर चार बार रोजाना पैरों पर लेप करें, पैरों की जलन में लाभ होगा। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए मसूर के दाल से रिलेटेड। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।